हेलो एबरिवन आप सबी का स्वागत है हमारी यूटूब चैनल अपना सफर 786 में विवर्स आज की टेरो का रिडिंग में हम देखने की कोशिच करेंगे आज रात आपके परसन की करेंट फिलिंग अपके लिए क्या रहने वाली हैं आज रात आपके परसन आपके बारे में क सबसे रिडिंग को देख सकते हैं और ये रिडिंग किसी के लिए भी देखी जा सकती है और वस आप चाहें तो अपने आजबन वाइफ के लिए देख सकते हैं आप अपने क्रेश के लिए देख सकते हैं या फिर आप किसी भी एक ऐसे इंसान के लिए देख सकते हैं जिसकी पर जो जोडियक साइन हैं वो हैं कुमे तूंतला, एक्वेरिज जैविनाई, लीब्रा, मिन कर्वेशिक, पाइसीज, कैंसाइस, कॉर्पियो, ओके वर्स यापके साइन या फिर आपके पार्टनर के साइन हो सकते हैं और यहाँ पर अगर हम सबसे पहले बात करें, आपके परसन की फीलिंग्स की, कि आज रत क्या रहने वाली हैं, किस एनरजी में रहने वाले हैं ये परसन, तो यहाँ पर एक ऐसे परसन की एनरजी नजर आ रही हैं, जो इनसान चाहा कर भी अपने पास्ट को बुलाना ही बारह है, पास्ट में की गई गलतियों को सुधारना इस परसन को बहुत मुश्किल लग रहा है, इस परसन को ऐसा लग रहा है कि इस परसन ने बहुत सारी ऐसी गलतियां की हैं, बहुत सारे ऐसे रिलेशन बनाए हैं, जिनके बारे में ये परसन अब सोचते हैं तो इस परसन को ऐ ऐसा लगता है कि पास्ट से मोबऑन करें कि लाइफ में आगे ज़िए बढ़ना भी इस प्रसन के लिए बहुत ज़़ादा मुश्किल है क्यों कि कहीं न कहीं ये परसन और अपने पास्ट में अटक कर रहे किया है और ये परसन एक ऐसी जिन्दी की जी रहे है जहाँ पर इस सब इस परसन को काफी हैपी और खुश नज़र आ रहे हैं इस परसन को ऐसा लगता है कि अगर दुकी है तो ये परसन ही है तो ये परसन चाहा कर भी ना अपने पास्ट को क्लीन नहीं कर पा रहा है और ये जो पास्ट की छाया इस परसन के साथ साथ चल रही है उसको ये परसन ignore भी नहीं कर पा रहे हैं और वह सारी ऐसी चीज़े हैं जो इस परसन को इसके पास की याद दिला देते हैं तो यह परसन जिस इनसान से मिलता है जिस इनसान के साथ में भी इस परसन की दोस्ती बढ़ती जाती है ना और जो इनसान इस परसन के पास्ट के बारे में जानता है फिर ना दीरे दीरे इस परसन से दूरियां बढ़ा लेता है और ये परसन फिर तनहा और अकेले रह जाते हैं तो इस परसन को ऐसा लगता है कि आज के टाइम में कोई भी एक ऐसा परसन इस परसन की लाइफ में नहीं है जो इस परसन के दुख को दर्द को बाट सके ये इस प परसन की जिन्दगी में एक ऐसे इनसान की कमी है जो इनसान इस परसन की दुख को समझ सके और इस परसन की जिन्दगी में कुछ खुशी ला सकी तो यहां पर जब आप इस परसन से मिले हैं ना तो यह परसन इतना ही टूटा हुआ और ऐसी ही काफी घमजदा इनसान थे तो आ आपने इस परसन की negativity को निकालने में काफी इस परसन की help की है आप जब इस परसन से मिले थे ना तो आपसे भी इस परसन को कोई उम्मीद नहीं थी इस परसन ने आपसे भी कोई उम्मीद जादा नहीं लगाई थी परहा दिरे दिरे ये परसन जब आपको जानते गए ना तो इस परसन को ऐसा लगा कि आप इस परसन की परशाई है यानि कि आपका जो दर्द है ना ये परसन महसूस कर पाए थे और आप इस परसन का दुख जान पाए थे समझ सके थे तो आप दोनों को एक दूसरे से मिलकर ऐसा लगा था कि आप दोनों एक जैसे हैं तो काफी अच्छ के लिए बने हैं तो आप दोने एक दूसरे में खुद को देख पा रहे थे पर यहां पर ना यह जो रिश्टा तो आपका जादा टाइम तक चला नहीं है ऐसा भी लग रहा है तो यहां पर आपका परसन आपसे मुवान करिया है हो सकता है इस परसन को ऐसा फील होने लगा था कि शायद यह अपनी नेगेटिविटी आपको देने लग गए हैं आप भी कहीं इस परसन के जैसे ना बन जाएं तो धीरे दीरे इस परसन ने आपसे दूरियां बढ़ानी स्टार्ट की दिए क्योंकि यह परसन जादर टाइम तक ना आपके साथ भी इस रिश्टे को नहीं बना रहेगा क्योंकि आप दोने ही दुखी थे आप दोने ही काफी परशान थे और यह परशानी हैं आप दोनों के दूसरे के करीब ले आएं थी आप अपना दुख सुख तो बाट रहे थे पर ना कहीं ना कहीं ऐसा एक खाली पन भी महसूस कर रहे थे क्योंकि आप लोग रही कि आपके परसन को ना आपके साथ में जो spiritual connection फील हो रहा था ना उससे भी परसन भागने लगा था तो इस परसन को ऐसा महसूस होने लगा था कि आप इस परसन के ना इतना सदा करीब आते जा रहे हैं कि ये परसन अगर कभी आप से दूर जाना चाहे या फिर ये परसन अपनी सिंदे की को अपने तरीके से जीने की कभी खुआईश करे तो कर नहीं पाएगा ये बंदन में बंद कर नहीं रहना चाहते थे इस परसन को एकांत अच्छा लगता था और कभी कबार ये परसन ना इस कदर नेगिटिव हो जाये करते थे कि इस नेगिटिव इडिस से आप इस परसन को चाहा कर भी नहीं निकाल पाते थे तो कोई पास्ट का इस परसन का ऐसा ट्राॉमा था जो इस परसन को ना काफी गायल की हुए था ये परसन काफी गमजदा थे उसके बारे में जब सोचते थे ना अपने पास के बारे में जब सोचते थे तो कहीं न कहीं इस परसन को ये डर भी लगता था कि कहीं इस परसन का पास्ट आप दोनों के रिष्टे की दूरियों को और ना बढ़ा दे तो ये परसन पूरी तरह से इस रिष्टे को खात्म करके चले गए थे ऐसा लग रहे हैं यहाँ पर तो काफी ना ये एक ऐसा मिस्टियस टाइप का बंदा था कि आपकी समझ से बाहर था आप समझ नहीं पाई इस इंसान को कभी भी कि ये परसन कब खुश होते हैं कब दुकी होते हैं आपने तो अपना दुक इस परसन को बताया था जो भी गम आपकी जिंदेगी में था पर इस परसन ने कभी भी आप से खुलकर अपने पास के बारे में बात नहीं की थी तो ये जो डर धना इस परसन को की जिस तरह से और रिष्टे इस पसंद के टूटे हैं इसी तरह ये रिष्टा भी अगर टूट गया तो क्या होगा तो इस परसन का जो डरदाना उसको फेस करना सही नहीं समझा ऐसा लग रहा है और ये परसन आपसे पूरी तरह से इस रिष्टे को खत्म करके चले गए और ये person अपनी life में खुश है ये person अपनी life को enjoy कर रहे हैं खुल कर जी रहे हैं तो हो सकता है आप दोनों इस वक्त ना इस दुसरे से बिल्कुल भी बात नहीं कर रहे हो और आपको ऐसा ही लग रहा है कि िये person खुल कर अपनी जिन्दे की जी रहा है तो ऐसा नहीं है, यहां पर यह परसन ना काफी दुखी और परशान है अगर इस परसन आप से रिष्टा तोड़ा है ना तो इसलिक नहीं तोड़ा कि आप में कुछ कमी दी या आप इस परसन को समझ नहीं पा रहे थे आप इसको अच्छे से समझ भी रहे थे फिर भी ये परसन ना अपने ही घम में इसकदर गोए हुए थे कि ये परसन ना आपके साथ को ज़्यादा टाइम तक ना बनाए नहीं रख सके और जलबाजी का डिसीजन कह सकते हैं इसे कि ये परसन जलबाजी में आकर कि आपसे पूरा तालुक खत्म करके चला गया ये परसन अगर आपको समझाते अपनी सिचेशन अपनी फिलिंग्स बताते तो आप इस परसन की फिलिंग्स को अच्छे से समझभाते पर ये person तो इससे पहले ही move on करके चले गए है आज भी आप इस बारे में सोचते हैं और ये person भी इन सारी चीज़ों के बारे में सोचते हैं ऐसा नहीं कि इस person को आपकी याद नहीं आती ये person कभी-कभी सोचते हैं कि जब कभी भी ये परसन अपने पास को पूरी तरह से clean कर पाएंगे अपने जीवन में कुछ बड़ा कर पाएंगे आपके दुख को कम करने में अगर ये help कर सकेंगे तो ये परसन return आपकी life में आ सकेंगे तो ऐसा ही परसन आज रात फील करने वाले हैं इसी तरह की feeling इस परसन की रहेंगी इस परसन को इस चीज़ का ऐसास तो है कि इस परसन ने आपका दिल तोड़ा है आपका दिल दुखाया है इस परसन को जब एक ऐसा इंसान मिला था कि जो इस परसन को समझ भी पा रहा था और आप दोने एक दूसरे को मिरर भी कर रहे थे कहीं नगें ये परसन ना ये चीज़ भी सहन नहीं कर सके है ऐसा भी लग रहा है तो आप दोने के भी जो नजदीकियां बढ़ रही थी ये परसन इन नजदीकियों से घबरा गए थे और ये शायद प्यार में पढ़ना नहीं चाहते थी इसलिए भी परसन आपसे मुवान कर गए है पर आज भी ये परसन आपके प्यार को आपकी केर को याद करते हैं आज राद भी ये परसन इस इनरजी में रहेंगे कफी दुखी रहने वाले हैं और ये परसन ऐसा महसूस करेंगे कि आप इस परसन के आसपास ही है आज भी आप इस परसन को पॉजटिविटी देते हैं और ये परसन अपने जीवन में अकेले जरूर है पर हाँ आपको बहुत मिस करते हैं तो ये चीज़ यहां नजर आ रही है ये परसन अपने दुख में ह खोई हुए हैं आज रहत भी इसी दुख में खोई हुए नज़र आ रही है यह दिए आपके रिडिंग आयोब आपको पसंद आई होगी वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक जरूर करें चैनल को सब्सक्राइब कर लें बैल नटिफिकेशन को और पसलेक कर लें ताकि मेरी आने वाली नई वीडियो को निटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुचें और आप अपनी पसंद की वीडियो सबसे पहले देख भाएं अपनों का ख्याल रखें लव यौल